साथियों नमस्कार, Jai Shree Ram, जय बाला जी की। और साथियों, आज बालाजी के आशीर्वाद से माननीय Supreme Court का एक महत्वपूर्ण निर्णय मैं डिस्कस करने वाला हूं, जिसमें ऑनरेबल Supreme Court ने ना केवल एक अच्छी राहत मेंस राइट को दी, अपितु पुलिस की लिमिटेशंस क्या है, उनकी सीमाएं क्या हैं, उसका भी उन्हें संज्ञान करा दिया। अगर वो सीमाएं वो त्यागेंगे तो अल्टीमेटली उसका बेटर कॉन्सिक्वेंस उन्हें फेस करना होगा। साथियों, जब भी 498 है IPC या 406 IPC या दोनों ही धाराओं में या इसके साथ साथ तीन बटा चार डी पी एट में कोई मुकदमा दर्ज होता है, तो वहाँ पर हमारे सामने एक प्राइम टेंशन ये होती है कि हम करें क्या, हम क्या एंटिसिपेटरी लगाएं, क्या हम क्वेश्चनिंग में जाएं, हम बस तो जाएंगे, मर तो नहीं जाएंगे, लड़की वाले हमें हैरेस तो नहीं कर देंगे, क्योंकि लड़की वाले रेट तय करते हैं कि कितना आपको दबाया जा सकता है और कितना आप प्रेशर में आते हो। सबसे पहले वो लोग कंप्लेंट दाखिल करते हैं महिला सेल में और एक रेट जो है तय करते हैं। जब आप दबाव में आते हो तो ये रेट बढ़ जाता है और अल्टीमेटली आप पर ही प्रेशर जो है बढ़ता जाता है। और इनका टारगेट ये होता है कि FIR दर्ज करो, FIR दर्ज होगी तो ये रेट जो कोट किया गया है जस्ट डबल हो जाएगा। और साथियों, इनकी इसी कुटिल मानसिकता पर प्रहार किया है माननीय Supreme Court ने, जजमेंट किया है। मैं खुल के डिस्कस करूंगा एक एक पॉइंट को। एक कॉपी लीजिए, एक पेन लीजिए, बात को नोट डाउन करते हुए चलिए, समझेंगे बात को तो उसके रिजल्ट्स भी बड़े ऑप्टिमम आएंगे और ऐसे अधर्मी लोगों को एक सबक भी सीखने को मिलेगा जो कुटिल किस्म के हैं। साथियों, जजमेंट है ऑनरेबल Supreme Court का अशफाक आलम बनाम स्टेट ऑफ झारखंड। ये सबसे रिसेंट जजमेंट है अभी तक का, जिसमें 41A CrPC के पैरामीटर्स को भी डिस्कस किया गया है। साथियों, कुछ लोगों ने भ्रम फैला दिया कि 41A CrPC हट गया है, अब लड़कियां करेंगी गुंडागर्दी और लड़कों को हैरेस करेंगी। साथियों, BNSS भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता भी जरा पढ़ के देखो, सेक्शन 39 को पूरा पढ़ो, उसमें 41A को तो इनबिल्ट ही कर दिया है, तो घबराने की जरूरत नहीं है। इनका काम है बातें बनाना, भ्रम फैलाना, पर हम लड़ेंगे क्योंकि हम बालाजी के भक्त हैं। क्लियर है? और धर्म तभी बचेगा जब आप लोग धर्म की रक्षा करोगे और धर्म को बचाने में जो है एक महत्वपूर्ण योगदान अदा करोगे। साथियों, मेंस राइट भी आज हमारा एक धर्म है जो खतरे में है। साथियों, एक बेसिक टेंडेंसी दिमाग में डेवलप कर दी गई है, भाई तुम कमज़ोर हो, वो शक्तिमान है। साथियों, जरा सोचो कि उनके पास पावर्स हैं, उनके पास कानून है, उनके पास व्यवस्था है, हमारे पास कुछ भी नहीं है। फिर भी 99% अधर्मी लड़कियों को मैंने रोते फिरते देखा है, क्योंकि वो सिर्फ झूठा केस करना जानती हैं, बट उसका बेसिस क्या है उनको नहीं पता। अधिकांश मामलों में तो एफआईआर वकील ड्राफ्ट करता है, उनको तो पहली बार मालूम पड़ता है कोर्ट में कि अच्छा ये मामला है क्या, मुझे इतना मारा पीटा गया। क्लियर है बात ये? तो साथियों कुल मिला के अगर आपने कुछ बातों को समझ लिया, उस पर अमल कर लिया और प्रॉपर ड्राफ्टिंग कर लिया, तो निश्चित तौर पर एक अच्छा केस आप कोर्ट के सामने पुटअप कर पाओगे। आप खुद क्यों नहीं बहस करना चाहते हो? अपना एक प्रॉपर ड्राफ्ट तैयार करो, प्रॉपर उसको एनेक्स करो, उसको लॉ से जो है इनलाइटन करो और अपने केस को खुद आर्ग्यू करो। साथियों मैंने देखा है कई बार मुझ तक लोग पहुंचते हैं और ये बातें बताते हैं कि हमारे एडवोकेट ने ये पॉइंट रखा ही नहीं, हम चाह रहे थे कि ये पॉइंट रखना। तो आपके जितने भी पॉइंट्स हैं आप अपनी ड्राफ्टिंग में रखिए और उसके बाद उस पर सिस्टमेटिक आर्ग्यू कीजिए। और आर्ग्यू कैसे करना है जिस बारे में कई वीडियोस अवेलेबल हैं ऑनलाइन। तो मेरा कहना है कि जब राइट्स हैं कानून में तो उसका सदुपयोग कीजिए। और धारा 32 एडवोकेट एक्ट का भी आपको एक पावर देता है कि आप अपना केस स्वयं कोर्ट के समक्ष एज एन प्रैक्टिशनर रख सकते हैं और उसमें एफिशिएंट प्लीडिंग्स भी कर सकते हैं। जब पावर्स हैं तो उसका उपयोग भी जो है आप निश्चित तौर पर करेंगे। साथियों इस मामले में जो कंसेंट व्यक्ति है, जो हस्बैंड है, ये ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में गया, जिसका बेसिक ग्रीवेंसेस ये है कि उसे एंटिसिपेटरी बेल का लाभ नहीं दिया गया। साथियों इस मैटर में फैक्ट क्या था कि जो मैरिज है ये सोलेमनाइज हुई 5/11/2020 को। यहाँ पर सबसे बड़ा एलिगेशन है हस्बैंड का कि मेरी वाइफ जो है संतुष्ट नहीं है मुझसे। उसका ये भी कहना है कि उसकी फैमिली जो है वो इंटरफेयर करती है और उनके कॉन्टीन्यूस इंटरफेयर के कारण मेरी लाइफ जो है वो बर्बाद हो गई है। ये लोग मुझे धमकाते हैं, मैंने कई बार इनके विरुद्ध शिकायत भी दर्ज कराने का प्रयास किया, पर अल्टीमेटली मेरे खिलाफ ही एक झूठी एफआईआर दर्ज कर दी गई। और बड़ी शर्म की बात है कि पुलिस ने माननीय सुप्रीम कोर्ट का एक महत्वपूर्ण निर्णय है जिसको कहेंगे लैंडमार्क जजमेंट, जिसका साइटेशन है Lalita Kumari versus government of UP 2013 volume 14 SCR page number 713, जिसमें जो बेसिक गाइडलाइंस हैं उसको फॉलो तक नहीं किया है। साथियों ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जो मैट्रिमोनियल मैटर्स हैं उसमें एफआईआर इमीडिएटली मत काटो, क्योंकि ऑन स्पर ऑफ मूवमेंट कई ऐसे मामले होते हैं जहां पर आग लगा दी जाती है लड़की पक्ष को और उनको कंपेल किया जाता है कि आप जाके तुरंत जो है मुकदमा करो। तो वहां पर बड़ी संयमता से काम लें, प्रीलिमिनरी इंक्वायरी करें, सब्सटेंस फाइल पर हो, वास्तव में सही ग्रीवेंसेस हो तो आगे बढ़ें। यहाँ साथियों उस चीज़ को जो है कोट किया गया है कि ऐसी गाइडलाइंस होने के बावजूद भी एफआईआर को दर्ज किया गया सेक्शन 498 है, section 323, 504, 506 IPC with section three upon four D P eight. अगर हम में से कोई आम बंदा होता तो घबरा जाता, पर यह बंदा जो है लड़ा और अपने राइट्स की इसने बात कही। उसका कहना है कि इस झूठे मामले में मुझे एप्रीहेंशन ऑफ अरेस्ट है, मैंने एंटिसिपेटरी बेल को लगाया बट मुझे बेल का लाभ जो है नहीं मिला।
जबकि कई कानूनी पैरामीटर्स हैं कि मुझे 41 ए का जो है लाभ मिलना चाहिए और अगर 41 ए का लाभ नहीं दे रहे हैं तो किन ग्राउंड्स पर मेरा अरेस्ट चाहते हैं वो ग्राउंड स्पेसिफिक करने होंगे। In the routine, in the casual manner detention can not be allowed because ये मैटर मेरी लाइफ और लिबर्टी का है। उनका स्पेसिफिकेशन क्या है कि अर्नेश कुमार बनाम स्टेट ऑफ बिहार की जो बेसिक गाइडलाइंस है, सत्येंद्र कुमार बनाम सीबीआई की जो बेसिक गाइडलाइंस है, सिद्धार्थ बनाम स्टेट ऑफ यूपी की जो बेसिक गाइडलाइंस है, उनको फॉलो ही नहीं किया जा रहा है। उनका ये भी कहना है कि भले ही इस मामले में एफआईआर है, भले ही एलिगेशंस हैं, बट जब तक एलिगेशन किसी भी रूप में सब्सटेंस से सपोर्ट नहीं होंगे, बेल की लिबर्टी को जो है वो डिनाई नहीं किया जा सकता। कोर्ट ने यहाँ पर साथियों फैक्ट्स का, सर्कमस्टेंसेस का जो है अवलोकन किया और पैरा नंबर 9 में ऑनरेबल Supreme Court ने एक ऐसी बात लिख दी जो हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पहले मैं इसको पढ़ता हूँ इंग्लिश में और इसके साथ साथ हिंदी भाषा में आपको समझाने का जो है पूरा प्रयास करूंगा। The court has emphasized that the value of personal liberty in the context of applying the discretion to grant the bail, कि जो डिस्क्रिशन है वो होना चाहिए लीगल डिस्क्रिशन, ये ना हो कि जज अपने हिसाब से फैसला कर रहा है। साथियों, it has been ruled in a long line of cases that ordinary bail ought to be granted and that in the serious case which are specified in the provision of CrPC which involve allegations relating to the offence carrying long sentences or other special offences. The court should be circumspect and careful in exercising the discretion. तो पैरामाउंट कंसिडरेशन क्या है कि बेल हो चाहे एंटिसिपेटरी बेल हो, नेचर ऑफ एलिगेशंस क्या है और ग्रेविटी क्या है और सब्सटेंस क्या है। सबसे इंपॉर्टेंट बात कि अगर ऐसे एविडेंस फाइल पर है कि कंसर्न अक्यूज जो है इंटरफेयर कर रहा है इन्वेस्टिगेशन प्रोसेस से, गवाहों को टेम्पर कर रहा है, अक्यूज जो है फ्ली अवे हो जाएगा, तो वहां पर बेल का लाभ नहीं देना चाहिए। बट इसका मतलब ये नहीं है कि आईओ दो लाइन लिख के ले आए और हम उस बात को मानते हुए कंसर्न अक्यूज को बेल का लाभ नहीं देवे। अक्सर ऐसा होता है, सेशंस कोर्ट में कई बार देखता हूं कि बेल का लाभ मिलता ही नहीं है, कि आईओ का ये व्यू है कि कस्टोडियल इंट्रोगेशन रिक्वायर्ड है, या आईओ जो है ऐसा ओपिनियन लेके आया है कि ये गवाहों को टेम्पर कर रहा है, इन्वेस्टिगेशन को हैम्पर कर रहा है, हमें कॉपरेट नहीं कर रहा है, and ultimately he would be flee away. क्या कोर्ट कंसर्न आईओ का माउथपीस है? Supreme Court ने अनेकों ही फैसले में कहा है नहीं है, बट इसके बावजूद भी बड़ा दुख होता है कि ऐसी घिसी पिटी रिपोर्ट्स पर विश्वास करते हुए न्यायाधीश महोदय बेल तक खारिज कर देते हैं, Supreme Court की गाइडलाइंस को फॉलो तक नहीं करते हैं। राइट्स हमारे अफेक्ट हो रहे हैं, हम जाएं कहाँ? हम बोलना चाहते नहीं हैं और अगर बोलने का प्रयास करते हैं तो हमारी आवाज़ को चुप करा दिया जाता है। साथियों, जब भी एफआईआर करते हैं, मैंने आपको हमेशा ही कहा है कि यू शुड फाइल योर ज्ञापन, जिसको बोलते हैं मेमोरेंडम या रिप्रेजेंटेशन, जिसका बेनिफिट क्या है कि पूरा केस सामने होता है। जब केस को आर्ग्यू कर रहे होते हैं तो हमें राहत भी मिलती है। और साथियों, हमारे पास जब तीन टायर सिस्टम है, सेशंस कोर्ट है, हाई कोर्ट है, Supreme Court है, जब तक आपको राहत नहीं मिले तब तक आप ऊपर बढ़ते रहिए। साथियों, ये मैं इसलिए कहता हूँ कि ये आवश्यक नहीं है कि जो जज आपका केस सुन रहा हो वो जज कॉम्पिटेंट भी हो। कई बार ऐसा होता है कि वो माइंड अप्लाई नहीं करते हैं, गाइडलाइंस तक को फॉलो नहीं करते हैं, जिसका परिणाम गंभीर रूप से अक्यूज को फेस करना होता है। अगर आप स्टैंड बाय बिल्कुल अपने केस को रख पा रहे हैं, आपका स्टैंड क्लियर है, तो आप हाई कोर्ट तक जाइए, सुप्रीम कोर्ट तक जाइए। और ऐसे कई फैसले हैं even in the anti corruption जहां अक्यूज को बेल नहीं मिली पर अक्यूज ने प्रॉपर ड्राफ्टिंग रखी, सारे पॉइंट्स को रेस किया and ultimately got the anticipatory bail. Unlike this case, ये बंदा हाई कोर्ट तक आ रहा है पर सुप्रीम कोर्ट तक गया है सिर्फ अपने अधिकारों के लिए, सिर्फ मेंस राइट को लेकर। इसका कहना यह था कि जब मैं गलत नहीं हूँ तो मैं झूठे केस के कॉन्सिक्वेंटल में सरेंडर होके जेल क्यों जाऊँ। साथियों, यहाँ पर कोर्ट ने रिलाई किया on judgment of Sushila Agarwal versus state of NCT, जिसमें रिलाई किया गया था judgment of Gurbaksh Singh versus state of Punjab. और सबसे इंपॉर्टेंट बात, जोर दिया गया था पर्सनल लिबर्टी को इन मामलों के अंदर। और साथियों, आपको ये बता दूं कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने अनेकों ही जजमेंट में ये स्पेसिफिक किया है, the basic rule is of bail not of jail. पर हो क्या रहा है, बिल्कुल उल्टा। मतलब Magistrate बेल खारिज करके ये समझते हैं कि उन्होंने बहुत बड़ा उपकार जो है समाज पे कर दिया है। अरे भले मामला गंभीर हो, भले ही पेंडेंसी ऑफ केसेस हो, there could not be a ground to reject the bail application. ये मैं नहीं कह रहा हूँ, इसमें गाइडलाइंस है सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट की, पर बड़ा दुख का विषय है कि अधिकांश लोग इसको फॉलो करने में रुचि ही नहीं दिखाते हैं। साथियों, सबसे इंपॉर्टेंट बात, अर्नेश कुमार के मामले में कुछ गाइडलाइंस बनी और कोर्ट ने यह स्पेसिफिक कर दिया कि we are of opinion that there should be the exceptional circumstances which could allow the court to apply the discretion to disentitle the accused to have the benefit of bail. और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि जब भी डिस्प्यूट होगा हस्बैंड वाइफ में तो कोई ना कोई एलिगेशन निकल के आएंगे, सब्सटेंस हो या नहीं हो तब भी कार्रवाई जो है वो इमीडिएटली होती है। बट सबसे इंपॉर्टेंट बात, इन मामलों में ऐसा रवैया देखा गया है कि अक्यूज को पकड़ो, उसका कस्टोडियल इंटरोगेशन करो, उसको प्रेशराइज करो ताकि अल्टीमेटली वो झुक जाए और वो इजीली प्रे हो जाए एक्सटॉर्शन का। तो इसको रोकने के लिए अर्नेश कुमार में ये स्पष्ट किया गया था कि there should not be a casual and mechanical arrest. पर उसके बावजूद भी देखा गया है कि पुलिस जो है वो पिक एंड चूज कर रही है और अल्टीमेटली अक्यूज के राइट्स को जो है अफेक्ट कर रही है। इसमें यह लिखा गया कि all the state governments are directed to instruct the police officials not to automatically arrest when a case under section 498 of IPC is registered. कुल मिला के जो गाइडलाइंस हैं उसको फॉलो नहीं करते हैं, बट ऐसी गाइडलाइंस हैं तो हमें फॉलो करवानी है, उनको लीगल नोटिस दो, तब भी नहीं देते हैं आपको 41 ए तो आप एंटिसिपेटरी में जाओ, कंसर्न ट्रायल कोर्ट में जाके इनकी शिकायत दर्ज करो, ऐसा आप कर सकते हो, ये परमिसेबल है, जिसके लिए ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने गाइडलाइंस दी है जो कि पब्लिश हुई है 2016 SCC page number 277 पे। इसके अलावा इनको चेकलिस्ट जो है बनानी होगी, इनको रीजंस देने होंगे, reason should be reasoned not the mere formality. इसके अलावा ऑथराइज करना है अगर डिटेंशन को तो Magistrate को भी कारण स्पेसिफिक करने होंगे। कोई भी अरेस्ट जो है वो routine manner में नहीं होगा। अगर नोटिस दिया जा रहा है 41A का तो वहां पर कंप्लाई विद भी करना होगा पुलिस को, और अगर वो नोटिस नहीं दिया जा रहा तो उसके कारण भी जो है स्पेसिफिक करने होंगे। सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर ऐसा नहीं करते हैं तो कंसर्न ऑफिशियल इवन Magistrate भी जो है जिम्मेदार होगा कार्रवाई का। और ये बात जो है कोर्ट ने अपने फैसले में स्पष्ट करी है। The director general of police in all the state shall ensure That strict instruction in the term of above directions are issued. Both High Court and DGPs of all the states shall ensure that such guidelines and directives departments issued for guidance of even lower court and even of police authority. अगर वो ऐसा नहीं करते हैं तो वो जिम्मेदार होंगे और कार्रवाई की जो है बात होंगे। तो, तो साथियों, इस पॉइंट्स को लिखते हुए कोर्ट ने जो है एंटिसिपेटरी बेल को यहाँ पर अलाउ कर दिया। तो ये जजमेंट जो है हमें सिखाता है 10 बातें। क्लियर है? वो 10 बातें क्या हैं कि जहां पर पनिशमेंट 7 साल तक है वहां पर 41A CrPC imperative है और ये हटा नहीं है, कुछ लोग भ्रम फैला रहे हैं। ये BNSS भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता का पार्ट बन चुका है। तो कितना फायदा कराया मोदी जी ने हमारा, हटाया नहीं इसको। उनके हिसाब से हर व्यक्ति की डिग्निटी इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात, अगर आप BNSS को पढ़ोगे तो एक बात आपको और पढ़ने को मिलेगी कि जहां पनिशमेंट 3 साल तक का है वहां तो अरेस्ट तो बहुत दूर की बात है, DYSP की परमिशन भी लेनी पड़ेगी। तो जब सरकारें साथ है तो घबराना क्या है, आपको क्राइम नहीं करना है, पर अगर झूठे फंसा दिए गए हो तो आपको राइट्स आपके पता होने चाहिए। तीसरी बात यह है कि there should not be a mechanical arrest. चौथी बात है कि रीजंस देने होंगे। पांचवी बात है कि 41 CrPC का 41A CrPC को बाईपास नहीं कर सकता है। छठी इंपॉर्टेंट बात यह है कि अर्नेश कुमार के बाद Supreme Court ने वास्तव में एक सही डिसीजन जो है दिया है, जिसमें Supreme Court ने यह कहा कि ऑटोमेटिकली अगर अरेस्ट करोगे और अर्नेश कुमार की जो बेसिक गाइडलाइंस उसको उल्लंघित करोगे तो you have to face the department election. साथ में इंपॉर्टेंट बात कि जब भी आपको एप्रीहेंशन ऑफ अरेस्ट है तो घबराएं नहीं, एंटिसिपेटरी लगाएं या बिफोर Magistrate जाके अपने ग्रीवेंसेस को बताएं। आठवीं इंपॉर्टेंट बात, डायरेक्टली सरेंडर होने की बजाय आप कोशिश ये करें कि अपना पूरा ज्ञापन, पूरा मेमोरेंडम जो है पुलिस को सौंप दें। नौवीं इंपॉर्टेंट बात कि जो भी केस है वो FIR से ही मेड आउट होता है, तो FIR पर आपको जोर देते हुए जो एलिगेशंस फॉल्स है उसको रूल आउट करना है और सही बात जो है कन्वे करनी है आईओ को विद अ माउंट कि आप इस पर जो है जांच करो। और दसवीं सबसे इंपॉर्टेंट बात कि जो भी एलिगेशंस रिकॉर्ड पर होते हैं ये ज़रूरी नहीं है कि वो सही हो। अगर सब्सटेंस नहीं है और ये बात क्लियर है then definitely you could move for the anticipatory bail. तो कुल मिला के आपके अपने राइट्स हैं, अगर आप समझ लोगे, राइट्स को एनफोर्स कर लोगे तो निश्चित तौर पे ये जो बेईमान लोग हैं कम से कम आपके राइट्स को जो है अफेक्ट नहीं कर पाएंगे और आप अपने राइट्स को सिक्योर कर पाओगे। और साथियों एक बात आपको स्पष्ट कर दूं कि आप सबको CCA rules, CCA rule की जानकारी होनी चाहिए। भाई ये भी ह्यूमन बींग्स हैं जैसे आप ह्यूमन बींग हो। तो कहने की बात यह है कि अगर ये गलत करेंगे तो इनके विरुद्ध भी कार्रवाई के आधार हमारे पास में है, पर हम बोलते नहीं है। हम लोग बिलीव करते हैं सेटिंग बाजी करने में कि यार पंगे कौन लेगा, पर एक बात समझ लेना कि अगर ये गलत कर रहे हैं और आप चुप हो तो आप तो पाप कर ही रहे हो, आगे आने वाली पीढ़ी के लिए भी आप खड्डा खोद के जा रहे हो कि आप ऐसे दुष्टों को मोटिवेट कर रहे हो कि हमें ब्लैकमेल करो और आगे आने वाली पीढ़ी को ब्लैकमेल करो। तो साथियों सब डिपेंड जो है आपके ऊपर है। अगर लड़ लिए तो इनमें कोई दम नहीं है कि आपको कुछ उखाड़ पाए, पर आपको कानून क्लियर होना चाहिए, आपको फैक्ट्स क्लियर होने चाहिए और जो बात कहें वो मुख से ना कहें, लिख के दें। कहते हैं कि एक लिखा और सौ बका। तो कहने की बात यह है कि आप अपने केस को स्पेसिफिक करें, आप अपनी बात को स्पेसिफिक कहें, बट लिखित फॉर्म में। जो चीज़ लिख दी जाएगी वो स्थिर भी रह जाएगी। तो साथियों इन्हीं शब्दों के साथ विराम लूँगा।
जल्दी मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम, जय बाला जी की।